नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारी VAC प्लेलिस्ट में। अभी हमारा VAC का फर्स्ट यूनिट चल रहा है कॉन्सेप्ट ऑफ refrigeration, और इसके जो टॉपिक्स हैं refrigeration, schematic layout of refrigeration system, concept of heat pump and heat engine, और इनकी सीओपी या एफिशिएंसी कैसे निकालते हैं। उसके बाद सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स का किस तरह हम refrigeration में यूज़ करते हैं और रिवर्स कार्नोट साइकिल का वर्क डन कैसे निकालते हैं या नेट refrigeration इफेक्ट कैसे निकालते हैं और साथ ही सीओपी कैसे निकालते हैं, ये हम अभी तक पढ़ चुके हैं। और आज की हम वीडियो में देखेंगे Bell Coleman cycle का उपयोग कहाँ होता है और उससे वर्क डन कैसे निकालते हैं और साथ ही साथ उसका refrigeration इफेक्ट और सीओपी कैसे निकालते हैं उसके बारे में पढ़ेंगे। अगर आपने इससे पहले की हमारी वीडियोज़ नहीं देखी हुई हैं तो आप उन वीडियो का लिंक ऊपर आई बटन से ले सकते हैं या हमारी या हमारे चैनल के प्लेलिस्ट से आप ले सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज का टॉपिक।
Bell Coleman cycle को Bell Coleman air refrigeration cycle भी बोलते हैं, क्योंकि इसमें एयर रेफ्रिजरेंट या वर्किंग फ्लूइड की तरह यूज़ होती है। साथ ही साथ इसे रिवर्स ब्रेटन साइकिल भी बोलते हैं, क्योंकि यह ब्रेटन साइकिल के अपोजिट होती है। Bell Coleman cycle में हमारी दो आइसेंट्रोपिक प्रोसेस होती हैं और दो कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस होती हैं, यानी कि आइसोबारिक प्रोसेस होती हैं। और इसमें जो हीट का एब्जॉर्प्शन होता है वो लो टेम्परेचर पर होता है और जो हीट को रिजेक्ट करता है ये वो हाई टेम्परेचर पर करता है। और इस साइकिल का उपयोग दोनों ही हीटिंग और कूलिंग दोनों ही पर्पसेस के लिए किया जाता है। और जैसा हमने पहले बताया, जो मीडियम होता है इसमें या वर्किंग फ्लूइड जो होता है इसमें वो एयर होता है। Bell Coleman cycle जो या जो प्रोसेस होती है इसमें जो चार मुख्य पार्ट होते हैं इसके, वो हमारे air compressor, air cooler, air expander और कोल्ड चैम्बर होते हैं। तो इसकी पहले वर्किंग समझ लेते हैं। एयर कंप्रेसर जैसे नाम से ही मालूम चल रहा है, इसका काम होता है कि एयर को कंप्रेस करना। अब क्योंकि एयर कंप्रेस हो रही है तो यहाँ पर जो वॉल्यूम रहता है या आयतन रहता है वो उसका डिक्रीज हो जाता है और तापमान बढ़ जाता है। और यह जो प्रोसेस होगी यहाँ पर ये पूरी तरह रिवर्स एडियाबैटिक या आइसेंट्रोपिक रहती है। तो यहाँ पर जो वन से टू की तरफ जो प्रोसेस है ये रिवर्स एडियाबैटिक कंप्रेशन हुआ या आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन प्रोसेस होती है। इसमें जो एंट्रोपी रहेगी वो कांस्टेंट रहती है। वहीं बिंदु दो से तीन की तरफ जो प्रोसेस होगी एयर कूलर पे, अब एयर कूलर का काम रहता है कि जो तापमान है यहाँ पर या जो हीट है वो सराउंडिंग में या जो high cabin high temperature cabin है उसमें भेजना या सराउंडिंग में भेजना। तो यहाँ पर तापमान हमारा डिक्रीज होता है और ये जो प्रोसेस होती है आइसोबारिक प्रोसेस होती है, यानी कि यहाँ पर जो प्रेशर रहेगा वो कांस्टेंट रहता है।
इसके बाद तीन से चार, यानी कि यहाँ पर जो प्रोसेस होगी हमारी एयर एक्सपेंडर पे होगी। अब यहाँ पर जो हमारा रहता है एयर नाम से मालूम चला एयर एक्सपेंडर, तो यहाँ पर जो वॉल्यूम होगा यहाँ पर एयर का वो बढ़ जाएगा और जो प्रेशर होगा वो डिक्रीज़ होगा। अब क्योंकि प्रेशर डिक्रीज़ होगा तो सबसे बात है यहाँ पर जो टेम्परेचर होगा वो भी डिक्रीज़ होगा। और तीन से चार एक तरह से यहाँ पर जो हमारी रहेगी एडियाबैटिक प्रोसेस रहेगी। और यहाँ पर क्योंकि एक्सपेंड जो वॉल्यूम हो रहा है वो बढ़ रहा है तो यहाँ पर रिवर्स एडियाबैटिक एक्सपेंशन होता है या आइसेंट्रोपिक एक्सपेंशन प्रोसेस यहाँ पर तीन से चार पर होती है। वहीं अब बात करें चार से एक की, अब क्योंकि चार एयर एक्सपेंडर ने जो वॉल्यूम है हमारा एयर का बढ़ा दिया तो हिसाब सी बात है तापमान हमारा यहाँ पर कम रहेगा। और कोल्ड चैम्बर जो हमारा है चार से एक के बीच में लगा है। अब क्योंकि यहाँ पर तापमान कम हो गया तो इसका काम है कि जो हमारी हीट है उसको एब्जॉर्ब करना, तो ये चैम्बर से हमारी हीट को एब्जॉर्ब करता है और इस वजह से यहाँ पर इसमें और ये जो प्रोसेस होगी ये कांस्टेंट प्रेशर प्रेशर पर होती है प्रोसेस, तो यहाँ पर कांस्टेंट प्रेशर पर ये हीट को एब्जॉर्ब करेगा तो यहाँ पर इसका जो तापमान हो जाएगा बढ़ जाएगा और इस तरह ये प्रोसेस साइकिल कंप्लीट हो जाएगी और ये दोबारा से रिपीट होती रहेगी। अब क्योंकि यहाँ पर आप देख रहे होंगे एयर कंप्रेसर और जो एयर एक्सपेंडर है उसके बीच में एक लाइन खींची हुई है, तो यहाँ पर ये शाफ्ट है। अब क्योंकि एयर एक्सपेंडर जो है, क्योंकि एयर जो है हमारी जब हाई प्रेशर पर है तो इसको अगर फैलने के लिए जगह दी जा रही है तो ये एक्सपेंड हो जा रही है, तो यहाँ पर कोई वर्क हमें करने की ज़रूरत पड़ नहीं रही है, यहाँ पर हमें वर्क मिल रहा है। तो इसी वर्क को, को हम क्या कहते हैं, आपका शाफ्ट के थ्रू कंप्रेसर से जोड़ देते हैं और हमें कंप्रेसर चलाने के लिए कोई बाहर से वर्क की ज़रूरत नहीं पड़ती है, हमारा एक्सपेंडर से ही शाफ्ट के थ्रू यहाँ पर वर्क मिल जाता है। तो ये हमारी वर्किंग रही हमारी Bell Coleman cycle की। अब अगर बात करें यहाँ पर हमने, क्योंकि जैसा पहले बात की वन से टू हमारी आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन था और दो से तीन हमारा कांस्टेंट प्रेशर पर हीट रिजेक्शन था, तीन से चार पर हमारा आइसेंट्रोपिक एक्सपेंशन था और चार से एक पर कांस्टेंट प्रेशर पर हीट एडिशन था। अब अगर यहाँ पर इसके हम वर्क डन और सीओपी की बात करें तो Bell Coleman cycle का refrigeration इफेक्ट या सीओपी निकालने के लिए हमें सबसे पहले पीवी डायग्राम और टीएस डायग्राम को समझना होगा, क्योंकि हमने इससे पहले इसकी जो Bell Coleman cycle है इसके प्रोसेस को समझा था। तो एक बार दोबारा से हम इसके पीवी और टीएस डायग्राम के साथ साथ यहाँ पर इसके प्रोसेस को समझते हैं। तो यहाँ पर चार हमारे मेन पार्ट्स थे इसके और यहाँ पर चार प्रोसेस भी हो रही थी हमारी। तो वन से टू हमारा जैसा चित्र में भी आप देख पा रहे होंगे एयर कंप्रेसर है। तो एयर कंप्रेसर का काम था हमारा जो एयर है उसको कंप्रेस करना। तो आप देख पा रहे होंगे जो प्रेशर है हमारा वन से टू की तरफ वो क्या हो रहा है, वो बढ़ रहा है। और यहाँ पर क्योंकि हम वर्क था हमें देना पड़ रहा था कंप्रेसर को, तो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे डब्लू वन हमने एरो अंदर की तरफ किया क्योंकि सिस्टम में हम वर्क दे रहे हैं। तो डब्लू वन हमारा एयर कंप्रेसर को जो हमने वर्क दिया वो चीज़ डिनोट कर रहा है। और वन से टू की तरफ जाने पर हमारा जो प्रेशर होगा वो बढ़ेगा और जो वॉल्यूम होगा एयर का वो डिक्रीज़ होगा। साथ ही साथ यहाँ पर कोई हीट का एडिशन और रिजेक्शन नहीं हो रहा है, तो यहाँ पर एंट्रोपी कांस्टेंट रहेगी। और ये जो वन से टू की तरफ जो प्रोसेस हमारी वन से टू की प्रोसेस हमारी आइसेंट्रोपिक प्रोसेस रहेगी।
इसके बाद एयर कूलर रहता है हमारा टू से थ्री पे। तो यहाँ पर जो हीट थी वो हीट रिजेक्ट होती है। तो क्यू टू यहाँ पर जो डिनोट किया हुआ है पीवी डायग्राम में, ये हीट रिजेक्शन को डिनोट कर रहा है। और साथ ही साथ क्योंकि हीट इसने रिजेक्ट कर रही है तो साफ सी बात है यहाँ पर जो टेम्परेचर होगा वो डाउन हो जाएगा और टेम्परेचर डाउन होने के साथ साथ यहाँ पर एंट्रोपी भी हमारी डाउन होती है। और ये जो पूरी प्रोसेस है यहाँ पर कांस्टेंट प्रेशर पर कांस्टेंट प्रेशर पर रहती है, इसलिए यहाँ पर जो पॉइंट दो और तीन पर जो प्रेशर रहेगा वो कांस्टेंट रहेगा। इसके बाद एयर एक्सपेंडर आता है और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे एयर एक्सपेंडर लगा हमारा तीन से चार के बीच में। तो यहाँ पर डब्लू टू हमने जो डिनोट कर रखा है ये वर्क को डिनोट कर रखा है, तो यहाँ पर हमें वर्क मिल रहा है क्योंकि एयर हमारी एक्सपेंड हो रही है और इसी डब्लू टू का हम यूज़ करते हैं आगे कंप्रेसर को वर्क कराने पर। अब क्योंकि यहाँ पर एयर हमारी एक्सपेंड हो रही है, साफ सी बात है, इसका मतलब यहाँ पर जो प्रेशर होगा वो डिक्रीज़ होगा, डिक्रीज़ होगा और वॉल्यूम जो होगा वो इंक्रीज़ होगा और इसी वजह से यहाँ पर जो तापमान होता है वो हमारा डिक्रीज़ हो जाता है। अब इसके बाद चार से एक के बीच में हमारा कोल्ड चैम्बर लगा हुआ है। तो आप क्यू वन देख पा रहे होंगे, क्यू वन यहाँ पर अंदर की तरफ है, यानी कि हीट जो है वो एब्जॉर्ब हो रही है, यानी कि जिस चैम्बर से हमें हीट को बाहर निकालना है उस चैम्बर की हीट ले रहा है, एब्जॉर्ब कर रहा है। तो यहाँ पर हमारा हीट का एब्जॉर्प्शन हो रहा है चार से एक पे, और यहाँ पर एब्जॉर्प्शन हो रहा है तो साफ सी बात है यहाँ पर जो टेम्परेचर होगा एयर का वो बढ़ जाएगा और वॉल्यूम यहाँ पर बढ़ जाएगा। मगर साथ ही यहाँ पर जो प्रोसेस जो है यहाँ पर कांस्टेंट प्रेशर पर हो रही है, इसलिए जो प्रेशर होगा बिंदु चार पर और एक पे वो हमारा बराबर रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। तो ये यहाँ पर पीवी और टीएस डायग्राम है। अब अगर इसकी हम सीओपी की बात करें तो सीओपी बराबर हमारा, जैसे हमें पता है सीओपी बराबर होता है हमारा refrigeration effect upon net work input. अब क्योंकि अब क्योंकि यहाँ पर हमारा जो refrigeration इफेक्ट है वो हमें मिल रहा है कोल्ड चैम्बर पे, यानी कि फोर टू वन पे, और यहाँ पर हमारा जो हीट इक्वल्स टू होता है वो होता है एम सी डेल्टा टी। अब क्योंकि यहाँ पर हमारा जो कोल्ड चैम्बर पर जो प्रोसेस हो रही है वो कांस्टेंट प्रेशर पर हो रही है, इसलिए स्पेसिफिक हीट यहाँ पर हमने सी पी ले रखा है और यहाँ पर जो मास है वो यहाँ पर यूनिट मास ले रखा है। साथ ही साथ यहाँ पर जो कंप्रेसर को हमने जो वर्क दिया था वो कंप्रेसर को वर्क हमने यहाँ पर डब्लू वन दिखाया हुआ था, जैसे पीवी डायग्राम या टी एस डायग्राम में दिखाया था, आप देख पा रहे होंगे वन से टू पे हमने वर्क डन जो कंप्रेसर को हमने वर्क दिया है वो चीज़ डिनोट किया हुआ है। तो यहाँ पर जो वर्क दिया हुआ है यहाँ पर ये निकल जाएगा हमारा C P T two minus T one. तो यहाँ पर यूनिट मास ले रखा है तो इसलिए यहाँ पर एम की वैल्यू वन रखी हुई है और कांस्टेंट प्रेशर पर साइकिल चलती तो सी पी लिया हुआ है। और वहीं जो टर्बाइन पर हमें वर्क मिल रहा था एयर के एयर के एक्सपेंड होने पे, ये इक्वल टू हो जाएगा C P into T three minus T four. इसीलिए अब क्योंकि यहाँ पर जो वर्क है हमें टर्बाइन से ही मिल जा रहा है या एयर एक्सपेंडर से ही वर्क मिल जा रहा है, इसलिए यहाँ पर जो नेट वर्क होगा वो हमारा आ जाएगा W one minus W two. तो सी ओ पी बराबर Q one upon W one minus W two. इससे पहले हम क्यू वन और डब्लू वन और डब्लू टू की वैल्यू निकाल चुके हैं, तो यहाँ पर क्यू वन, डब्लू वन और डब्लू टू की वैल्यू सी ओ पी में रख देंगे। तो यहाँ पर हमारा जो इक्वेशन है वो हमारी कुछ इस प्रकार आती है, सी ओ पी बराबर T one minus T four upon T two minus T one minus T three minus T four. तो यहाँ पर हमारी सी ओ पी निकल जाती है Bell Coleman cycle की। अब अगर हम बात कहें यहाँ पर हमें Bell Coleman cycle के एडवांटेजेस या लाभ क्या हैं, तो अगर लाभ की बात की जाए, क्योंकि यहाँ पर एयर यूज़ हो रही है तो ये जो है काफ़ी चीप रहती है और नॉन टॉक्सिक रहती है हमारी एयर, तो यहाँ पर इसका ये फ़ायदा है एयर होने के कारण। और साथ ही साथ इसका जो कंस्ट्रक्शन है काफ़ी सिंपल है, और क्योंकि एयर यहाँ पर है तो हार्मफुल भी नहीं रहेगी ये, और साथ ही साथ इसकी जो मेंटेनेंस कॉस्ट है वो भी कम रहेगी। अब क्योंकि इसमें फ़ायदे इतने हैं तो कुछ इसके हमारे लिमिटेशंस भी रहेंगे या डिसएडवांटेज भी रहेंगे। अब इसके जो डिसएडवांटेज रहते हैं वो ये हैं, क्योंकि जो इसका साइज़ रहता है काफ़ी भारी रहता है और बल्कियर रहता है, बड़ा साइज़ रहता है, तो इसकी जो ऑपरेशन कॉस्ट है वो भी हाई रहती है, और क्यों एयर होने के कारण इसकी सी ओ पी भी काफ़ी कम रहती है। तो ये सब पॉइंट्स हैं हमारे, और इसी के साथ हमारी जो Bell Coleman cycle है ये भी कंप्लीट हो जाती है। और VAC प्लेलिस्ट में ये हमारा जो यूनिट फर्स्ट है उसका ये आखिरी टॉपिक था। तो हमारे VAC प्लेलिस्ट का जो यूनिट फर्स्ट है वो हमारा कंप्लीट हो जाता है। तो अगर आपके कोई क्वेरी हो तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।